Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको इस तरीके से बॉर्डर बनाना सिखाऊंगी। ये देखिए दोनों तरफ ये सेम है। और फ्रेंड्स इस तरह का बॉर्डर मैंने पहले बनाना सिखाया है, लेकिन उसमें ये डिजाइन जो नीचे मैंने बना रखा है ये डिजाइन नहीं बना हुआ है, वो प्लेन है और वो दूसरे कलर में है। तो फ्रेंड्स चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। और उसके लिए मैंने तीन सिलाई लगी ले रखी है। एक जगह पर इसमें तीन सिलाई लगती है और एक सुई ऐसे इसमें ऐसे धागा डाल के लगता है और ऊन। और फ्रेंड्स ये इस तरीके का स्वेटर मैंने बॉर्डर मैंने पहले डाल रखा है और लेकिन इसमें थोड़ा चेंजिंग है। तो मैं फ्रेंड आपको बताती हूँ कि इसको किस तरह से बनाना है। जैसे मैंने उस वाले उसमें बना रखा बॉर्डर में पहले डाल रखा है, उसी तरह मैं इसमें इसमें भी ऐसी सिलाई को खड़ा कर लेंगे और इसमें ऐसी फंदा डालेंगे इस तरीके से। दो सिलाइयों को एक साथ ऐसे ज्वाइन करके खड़ा कर लें। और आप ये देख लेंगे कि आपको जितने फंदा चाहिए उस हिसाब से इस तरफ का लंबाई रखें। और ये सिंगल ही रहता है, ये धागा डबल नहीं रहता। तो उसको फिर इस ऐसे फंसा लें। तो उसके बाद में इधर को ऐसे और फिर इस साइड को इस तरह से इसके फंदे को डाला जाता है, इस तरह इस ऐसे फिर ऐसे। और आप जितने फंदे डालने हो आपके तो हाफ इसमें होने चाहिए और हाफ इसमें चाहिए होने चाहिए, दोनों साइड बराबर फंदे होने चाहिए, कम ज़्यादा नहीं हो, नहीं तो फिर बुनने में बैठेगा नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें फंदे डाल लिए हैं और मेरे इसमें छत्तीस फंदे आए हैं। मुझे थोड़ा ही आपको सिर्फ सिखाने के लिए डालना था तो मैंने थोड़े ही फंदे डाले हैं, ज़्यादा नहीं डाले हैं। अब एक साइड का फंदा मैं इस सुई में निकाल लूँगी फंदे को इस तरह से। देखिए एक साइड के फंदे निकालने हमें, इस तरह से निकाल लें, या फिर चाहे आप एक एक फंदा करके भी निकाल लें इस तरीके से। और इसको ऐसे सुई में डाल लेंगे हम इस तरीके से। और दूसरी साइड का फिर हम बुनना स्टार्ट कर देंगे इस तरीके से। ये उल्टे साइड आ रहा है तो हम इसको इस तरीके से बुनेंगे ऐसे।
फ्रेंड मैंने उसमें उसमें ऐसा था कि तीन चार सिलाई आप चला लो, लेकिन इसमें बराबर सिलाइयाँ चलानी पड़ेंगी। तो मैं इसमें जितनी सिलाई इस साइड रखूंगी उतनी सिलाई सिलाई हमें उस साइड भी रखना है। अब इसको हम ऐसे सीधे साइड को बुनेंगे। फ्रेंड मैं आपको थोड़ा दो चार सिलाई चला के फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, मैंने इसमें दो सिलाइयाँ लगा चलाई हैं और इसमें दो सिलाइयों में हमने इसको काढ़ा था तो इसमें चार सिलाइयाँ ऑलरेडी हो चुकी हैं। आप इसको गिन सकते हैं, एक और ये दो तीन और इसको लेके चार हो गया है। और हम इस पे एक सिलाई और बनाएंगे, चलाएंगे। उसके बाद में जो डिजाइन जो हमें बनाना है वो सीधी साइड से बनेगा। तो मैं इसको चला के सीधी साइड जाती हूँ, फिर आपको डिजाइन बनाना बताती हूँ कि कैसे बनेगा इस पे। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम इस किनारे के इसको फंदे को बुन लेंगे। उसके बाद में हमें इस धागे को आगे करना है और एक साथ दो फंदे बुनने हैं इस तरह से। एक फंदा यहाँ घटा तो एक फंदा यहाँ बढ़ गया, फिर धागा आगे और फिर दो फंदे ऐसे बुनने हैं इस तरह से, और फिर धागा आगे और फिर दो फंदे बुनने हैं, फिर धागा आगे, फिर फिर आगे, फिर एक साथ दो फंदे इस तरह से। देखिए ऐसे, और फिर आखिरी का फंदा हमें ऐसे बुन लेना है। सॉरी, हम ये इधर ये इधर हमने इस साइड से फंदे डाले थे तो यहाँ एक बन रहा है, यहाँ पे दो आ रहा है, तो हम इसको यहाँ पे भी, भी एक ऐसे इधर हम दो ही बुन लेंगे ऐसे ही। एक फंदा और होता तो हम इस साइड अगर अगर आप बनाना बनाएं तो फिर उसको ध्यान रखें कि जितने फंदे इधर छूट रहे हो इतने फंदे इधर भी छूटें, इस हिसाब से बनाएं। और फ्रेंड्स अब हम इसको ऐसे सीधा बुन लेंगे, उल्टा उल्टा बुन लेंगे इस तरीके से, ये ऐसे, और इस जाली वाले को हम ऐसे बुन लेंगे।
हमें इस तरह से बुन के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बुन लिया है। जितना हमें जितना इस साइड है, जितने सिलाई उतने सिलाई मैंने ऊपर की साइड भी बुना है। इस जहाँ जाली बना रखी है इसको छोड़ के आधा इधर होना चाहिए और आधा इधर होना चाहिए, ताकि हम इसको ऐसे फोल्ड करें तो ये चीज बीच में आए। तो मैंने जितना ये नीचे का था चार सिलाई, मैंने ऊपर भी चार सिलाई बुन लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस पर सिलाइयाँ चला लिए हैं। जितना इस साइड था उतना इस साइड भी मैंने बुन लिया है। और मैं इस फंदे को उठा रही हूँ जो इस, इस सुई में डाल रखे थे, और इसको इस तरह से उठा लेना। आप भी ऐसे कर लेना, एक एक फंदा आप देख के अच्छे से उठा लेना। अगर कहीं ये इधर उधर हुआ हो तो इसको सीधा कर लेना इस तरह से। फ्रेंड, अगर आपके पास नोक वाली सिलाई होगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो आप नोक वाली सिलाई का ही इस्तेमाल करना। और इस तरह से एक एक करके सारे फंदे को उठा लेना। और आप इस बात का ध्यान देना कि ये सिलाई जिस साइड को हो उसी साइड को, मतलब ये कि जिस इस साइड ये है तो इस साइड से उठा के हम ये ये सिलाई भी इसी साइड इस साइड लगाएं कि ताकि ये सिलाई का मुंह इस साइड को हो, ताकि हमें बुनने में आसानी हो, बुनते बनेगा। अगर आप इधर से उठा के इस साइड को लाएंगे तो उल्टा हो जाएगा, तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा। इसमें देखिए मेरा मैंने सारे फंदे उठ गए। अब मैं सुई को निकाल लिया मैंने इस तरीके से, और ये हमारे फंदे सिलाई में आ गए। और अब इस पे तीन सिलाई लगेगी। अब इसको हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद में हम इस साइड के फंदे को पहले बुनेंगे। और इस बात का ध्यान रखना कि अगर ये साइड का फंदा इस साइड को पहले ये वाला फंदा बुना हुआ है तो बाद में आप इस वाले फंदे को, इस सिलाई वाले फंदे को पहले बुने, और अगर इस सिलाई में पहले आगे फंदा हो तो इस वाले सिलाई के फंदे। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पे ऐसे इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे और इसको ऐसे बीनेंगे। देखिए ये फंदा थोड़ा सा घुमा हुआ है तो हम इसको इस तरीके से सिलाई में डालेंगे इस साइड से और इस तरीके से बुनेंगे। एक फंदा मैंने इस साइड का बुना और एक फंदा हमें इस वाले साइड का बुनना है।
इस तरीके से, देखिए। और फिर इस सिलाई को पीछे करना है, सॉरी धागे को पीछे करना है उनको, और फिर हमें इसमें इस तरीके से सिलाई घुसानी है और इसको फिर बुनना है। फिर धागा आगे, इस इस साइड का फंदा हमारा बिल्कुल ठीक है, सिर्फ इस आगे वाले साइड के फंदे पलटे हुए हैं। तो देखिए, तो हमें इसमें इस तरीके से ही घुसानी है। फिर धागा आगे, फिर इसको धागा पीछे, फिर इस वाले को धागा आगे। फ्रेंड्स, हमें इसी तरह से पूरी सिलाई बुनना है। मैं बुन के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक सिलाई बुन लिया है और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और हम इस पे ऐसी उल्टी सीधी सिलाई चलाएंगे इसी तरह से, इसी तरह से। आप चाहें तो आप इसको बारह नंबर में भी बना सकते हैं, दस नंबर में भी बना सकते हैं, जैसे आपको आपकी इच्छा हो आप कर सकते हैं। आप अपने ऊन के मुताबिक भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर पतली ऊन है तो दस बारह नंबर की सिलाई लगा लें। मैं इसको बारह नंबर में दस दस नंबर में बना रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से ऐसे ही उल्टा सीधा हमें बुनना है। देखिए, मैं आपको थोड़ा बुन के फिर दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें इसी तरह से उल्टा सीधा बुन लेना है और जितना आपको चाहिए, जितना चौड़ा चाहे इतना ही रख लें, और या आपको चौड़ा और बनाना है तो आप ऐसे ही उल्टा सीधा बुनते रहें इसी तरह से। ऐसे एक उल्टा, फिर एक सीधा, और फिर एक उल्टा और एक सीधा, इसी तरह से आप बना लें इसको। तो फ्रेंड्स, मैं दिखाती हूँ आपको ये सिलाई करके। ये देखिए, ये इस तरह से बना हुआ कुछ, ये देखो कितना अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो, और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं, और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।